हेलो बच्चों, मैं पूजा चौधरी आज की कक्षा में आप सबका स्वागत करती हूँ। बच्चों, हम कक्षा 10 के सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत भूगोल विषय को पढ़ रहे हैं और इसके अंतर्गत हमने हमारा चौथा अध्याय पढ़ा था, यानी कि कृषि को हमने समाप्त कर लिया है। आज हम इस अध्याय के अभ्यास प्रश्न करने जा रहे हैं जो कि है भाग छः। तो शुरू करते हैं अध्याय चार का भाग छः अभ्यास प्रश्न। सबसे पहले हम बहुवैकल्पिक प्रश्न करेंगे। तो पहला बहुवैकल्पिक प्रश्न है, निम्न में से कौन सा उस कृषि प्रणाली को दर्शाता है जिसमें एक ही फसल लंबे चौड़े क्षेत्र में उगाई जाती है? तो क्या है यह स्थानांतरित कृषि होती है? क विकल्प हमें मिलता है, ख विकल्प मिलता है रोपण कृषि है, यह ग विकल्प बागवानी कृषि होती है, या फिर यह गहन कृषि होती है। तो हम कहेंगे उस कृषि प्रणाली जिसमें कि एक ही फसल लंबे चौड़े क्षेत्र में उगाई जाती है उसे हम रोपण कृषि कहते हैं। तो हम कहेंगे ख रोपण कृषि जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका ख विकल्प जो है सही है। बढ़ते हैं अगले बहुवैकल्पिक प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या दो, इनमें से कौन सी रबी की फसल है? इनमें से कौन सी रबी की फसल है? तो हमारे विकल्प हैं क चावल जो है वह रबी की फसल है, ख मोटे अनाज रबी की फसल के अंतर्गत आता है, चना रबी की फसल के अंतर्गत आता है, या कपास रबी की फसल के अंतर्गत आता है। तो हम कहेंगे रबी की फसल के अंतर्गत चना आता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ग विकल्प चना। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तीन बहुवैकल्पिक प्रश्नों में है, वह है कौन सी एक फलीदार फसल है? इनमें से कौन सी फलीदार फसल है वह विकल्प हमें बताना है। क्या यह क है दालें, या ख मोटे अनाज, ग ज्वार है, या फिर घ तिल है? तो हमें पता है कि इसका सही उत्तर क्या है, दालें। तो दालें जो है वह फलीदार फसलों के अंतर्गत आती है। तो हमारा विकल्प क जो है वह सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या चार बहुवैकल्पिक प्रश्नों में, सरकार निम्नलिखित में से कौन सी घोषणा फसलों को सहायता देने के लिए करती है? तो हमें बताना है सरकार फसलों को सहायता देने के लिए किसकी घोषणा करती है। तो हमारे विकल्प हैं अधिकतम सहायता मूल्य, न्यूनतम सहायता मूल्य, ख, ग है मध्यम सहायता मूल्य और घ है प्रभावी सहायता मूल्य। तो बच्चों, हमारी सरकार जो है फसलों को सहायता देने के लिए न्यूनतम सहायता मूल्य की घोषणा करती है। तो हमारा विकल्प जो है ख सही हो जाएगा। न्यूनतम सहायता मूल्य के माध्यम से सरकार फसलों की सहायता करने की घोषणा करती है। अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्नों की तरफ। दूसरे श्रेणी के प्रश्न जिसमें कि हमें उत्तर देना है लगभग तीस शब्दों में, और इसमें हमारा पहला प्रश्न है, एक पेय फसल का नाम बताएं तथा उसको उगाने के लिए अनुकूल भौगोलिक परिस्थितियों के बारे में भी बताएं, अनुकूल भौगोलिक परिस्थितियों का भी विवरण दें। तो हमें एक पेय फसल के बारे में बताना है और उसकी अनुकूल भौगोलिक परिस्थितियां बतानी है। तो चाय और कॉफ़ी क्या है? चाय और कॉफ़ी हमारे लिए एक पेय पदार्थ है और इसके लिए अलग-अलग अनुकूल भौगोलिक परिस्थितियां होती हैं। तो हम बात करते हैं उत्तर की।
चाय की। चाय एक महत्वपूर्ण पेय पदार्थ की फसल है और चाय का पौधा किन परिस्थितियों में उगता है, कौन सी दशाएं आवश्यक हैं? तो चाय का पौधा उष्ण तथा उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु में उगता है। ह्यूमंस और जीवांश युक्त गहरी मिट्टी में यह उगाया जाता है। तो इसमें हमने मिट्टी भी देखी तथा सुगम जल विकास तथा ढलवां क्षेत्रों में यह उगाया जाता है। तो इस प्रकार से चाय एक पेय पदार्थ है और इसकी भौगोलिक दशाओं की बात हमने की। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या दो, भारत की एक खाद्य फसल का नाम बताएं और जहां यह पैदा की जाती है उन क्षेत्रों का विवरण भी दें। तो हमें खाद्य फसल के बारे में बताना है। तो चावल भारत की जो है मुख्य खाद्य फसल है। यह भारत के उत्तर और उत्तर पूर्वी मैदानों में यह उगाई जाती है, तटीय क्षेत्रों में उगाई जाती है और डेल्टाई प्रदेशों में भी इसे उगाया जाता है। तो हमने खाद्य फसल के रूप में चावल की बात की और उन क्षेत्रों की बात की जहां पर चावल उगाया जाता है। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तीन, सरकार द्वारा किसानों के हित में किए गए संस्थागत सुधारों की सूची बनाइए। यानी कि सरकार ने किसानों के हित के लिए कौन-कौन से प्रयास किए हैं वह सभी हमें बताना है। तो उत्तर, सरकार द्वारा किसानों के हित में निम्न सुधार या निम्न संस्थागत सुधार किए गए हैं, जिसमें पहला है सूखा, बाढ़, चक्रवात, आग तथा बीमारी के लिए फसल बीमा के प्रावधान सरकार करती है। इसके अलावा सरकार जो है न्यूनतम सहायता मूल्य नीति भी लागू करती है, इसकी भी घोषणा करती है। कृषि निवेश और साधनों जैसे कि ऊर्जा और उर्वरकों पर सहायकी भी उपलब्ध करवाती है। और सरकार जो है किसान क्रेडिट कार्ड तथा व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा जो है यह योजना भी शुरू कर रही है। तो इस प्रकार से यह सभी क्या है, यह सभी किसानों के हित में किए गए संस्थागत सुधार हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या चार, दिन प्रतिदिन कृषि के अंतर्गत भूमि कम हो रही है, क्या आप इसके परिणामों की कल्पना कर सकते हैं? यानी कृषि के अंतर्गत भूमि जो है धीरे-धीरे कम हो रही है, अब इसके क्या परिणाम हो सकते हैं? तो हम कहेंगे दिन प्रतिदिन जनसंख्या बढ़ रही है, बढ़ती आबादी के साथ कृषि के अंतर्गत भूमि जो है वह कम होती जा रही है और इसके निम्न परिणाम हो सकते हैं। सबसे पहले बढ़ती जनसंख्या के लिए हम भोजन उपलब्ध नहीं कर पाएंगे, बढ़ती जनसंख्या के लिए भोजन का अभाव हो जाएगा। तो इस प्रकार से जैसे जैसे भूमि कम होगी वैसे वैसे भूमि पर उगने वाला अनाज भी हमारे लिए कम पड़ जाएगा। फिर दूसरा जो प्रभाव है वह है खाद्यान्नों की कीमतों में वृद्धि हो जाएगी, यानी खाद्यान्न जो है वह महंगे हो जाएंगे। तीसरा जो प्रभाव पड़ेगा वह है बेरोजगारी तथा किसानों के आजीविका के साधनों का अभाव। जैसे जैसे भूमि सीमित होती जाएगी, कृषि भूमि जैसे जैसे सीमित होती जाएगी, हमारे किसान बेरोजगार हो जाएंगे और वह गरीब भी होते जाएंगे। तो इस प्रकार से बेरोजगारी और किसानों की आजीविका के साधनों का अभाव हो जाएगा।
इसके अलावा हम कहेंगे कृषि उद्योगों के लिए कच्चे माल की आपूर्ति में कमी हो जाएगी, यानी कि जिन उद्योगों को कच्चा माल कृषि से प्राप्त होता है उन उद्योगों को भी हानि होगी। अगला, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के प्रमुख अंग कृषि उत्पादों के निर्यात पर भी हमारा विपरीत प्रभाव हमें देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार से हमने देखा जब भूमि जो है, कृषि भूमि जो है धीरे धीरे सीमित होगी तो उसके क्या दुष्परिणाम हो सकते हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्नों की तरफ। इन प्रश्नों के उत्तर लगभग हमें 120 शब्दों में देने हैं, जिसमें हमारा पहला प्रश्न है, कृषि उत्पादन में वृद्धि सुनिश्चित करने के लिए सरकार द्वारा किए गए उपाय सुझाइए। तो कृषि उत्पादन में वृद्धि सुनिश्चित करने के लिए सरकार द्वारा निम्न उपाय किए जा रहे हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे स्वतंत्रता के बाद में, स्वतंत्रता के पश्चात देश में संस्थागत सुधार करने के लिए जोतों की चकबंदी की गई, फिर सहकारिता और जमींदारी प्रथा की समाप्ति की गई और इनको जो है प्राथमिक रूप से इनको प्राथमिकता देकर इनको समाप्त किया गया, जिससे कि हमारे भारतीय किसान प्रभावित हो रहे थे और उनको हानि उठानी पड़ रही थी। उसके अलावा प्रथम पंचवर्षीय योजना की बात करें तो उसमें भी भूमि सुधार को मुख्य लक्ष्य रखा गया था। तो इससे भी जो है हमारे किसान जो होते हैं मजबूत होते हैं, उनकी स्थिति अच्छी होती है, उनकी स्थिति में सुधार होता है। तीसरा, पैकेज टेक्नोलॉजी पर आधारित हरित क्रांति तथा श्वेत क्रांति जैसे कृषि सुधार भी हमारी सरकार करती है और इसके लिए कुछ रणनीतियाँ आरंभ करती है। न्यूनतम सहायता योजना फसल बीमा के प्रावधान करती है, कृषि निवेश साधनों जैसे कि ऊर्जा और उर्वरकों के लिए सहायकी उपलब्ध कराती है, ग्रामीण बैंक और सहकारी समितियों की भी स्थापना करती है, किसान क्रेडिट कार्ड तथा व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा जैसी कुछ योजनाएं भी हैं, वह भी सरकार शुरू करती है। तो इस प्रकार से हमने सरकार के किए गए प्रयासों की बात की। अब हम बात करते हैं प्रश्न संख्या दो, भारतीय कृषि पर वैश्वीकरण के प्रभाव के बारे में बताइए, उस पर टिप्पणी लिखिए। तो हम बात करते हैं उत्तर की। भारतीय कृषि पर वैश्वीकरण का प्रभाव पहले से ही दिख रहा है। जब हम अंग्रेज़ों के उपनिवेश थे, यानी औपनिवेशिक काल से ही यह वैश्वीकरण का प्रभाव भारतीय खेती पर दिखने लग गया था। तो भारतीय कृषि पर वैश्वीकरण का प्रभाव उपनिवेश काल से ही दिखाई दिया। भारत से निर्यात किए जाने वाले प्रमुख वस्तुओं में कच्चा कपास थे और मसाले थे। और 1917 में किसानों ने अनाज की जगह नील की खेती करने का जो दबाव उन पर आया था उसका विरोध किया था। यानी 1917 में भारतीय किसान नील की खेती करने से मना कर देते हैं और इस द, यह जो दबाव अंग्रेज़ों ने बनाया था उसके विरोध में वे खड़े हो जाते हैं, जो कि ब्रिटेन के सूती वस्त्र उद्योग के लिए कच्चा माल था। यानी नील की खेती से वह कच्चा माल प्राप्त करते थे। अंग्रेज जो है नील की खेती से अपने उद्योगों के लिए कच्चा माल प्राप्त करना चाहते थे, लेकिन भारतीय किसानों को इससे हानि हो रही थी और इस कारण 1917 में वह विरोध कर देते हैं।
इस प्रकार वैश्वीकरण भारतीय कृषि के लिए वरदान भी था और एक अभिशाप भी था। उदारीकरण के बाद भारतीय किसानों को विकसित देशों को कृषि में अत्यधिक सहायता मिलने के कारण कई नई चुनौतियों का सामना करना पड़ा। यानी कि अब विश्व में भारतीय किसान जो है वह प्रतिस्पर्धा करने के लिए जा चुके थे उदारीकरण के पश्चात, लेकिन वह पूरी तरीके से तैयार नहीं थे, इस कारण वह पिछड़ रहे थे। तो विकसित देशों को कृषि में अत्यधिक सहायता मिलती है और इस कारण भारतीय किसानों को कई नई चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है तथा भारतीय कृषि को सक्षम और लाभदायक बनाने के लिए सीमांत और छोटे किसानों की स्थिति सुधारने पर भारत की सरकार का जोर होना चाहिए। साथ ही किसानों को कार्बनिक कृषि का प्रयोग करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए और भारतीय किसानों को शस्यावर्तन करने की ज़रूरत भी लगती है। तो इस प्रकार से हमने बात की वैश्वीकरण का प्रभाव भारतीय कृषि पर क्या पड़ा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या तीन, चावल की खेती के लिए उपयुक्त भौगोलिक परिस्थितियों का वर्णन कीजिए। तो चावल की खेती के लिए निम्न भौगोलिक परिस्थितियां आवश्यक हैं। यह एक खरीफ की फसल है, तो खरीफ की फसल है, इस कारण इसको उगाने के लिए उच्च तापमान की आवश्यकता होती है, जैसे कि 25 डिग्री सेल्सियस से ऊपर का तापमान, और अधिक आर्द्रता की आवश्यकता होती है, जिसमें कि 100 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा की आवश्यकता हमें देखने को मिलती है। चावल की खेती के लिए बाढ़ के मैदानों की जलोढ़ मिट्टी तथा डेल्टाई इलाका उपयुक्त माना जाता है। तो इस प्रकार से इन क्षेत्रों में जहाँ पर बाढ़ की जलोढ़ मिट्टी होती है या डेल्टाई इलाका होता है, वहाँ पर चावल की खेती अच्छे से की जा सकती है। इसकी खेती के लिए पर्याप्त वर्षा की आवश्यकता होती है, लेकिन जहाँ कहीं भी कम वर्षा होती है वहाँ पर अच्छी सिंचाई के द्वारा भी चावल की खेती की जा सकती है। तो इसकी खेती के लिए पर्याप्त वर्षा तथा कम वर्षा वाला क्षेत्र में अच्छी सिंचाई की आवश्यकता होती है। इसकी खेती के लिए पर्याप्त मात्रा में सस्ते और कुशल श्रम की ज़रूरत भी पड़ती है। तो इस प्रकार से हमने इस अध्याय के अभ्यास प्रश्न इस भाग में किए हैं। मिलते हैं अगले भाग में। धन्यवाद।